इस्वर नहीं है और इस्वर बिल्कुल नहीं है जिसने भी इस्वर को रचा वह बेवकूफ है जो इस्वर का परचार करता है वह अदुस्थ है और जो इस्वर की पूजा करता है वह बरबर है दोस्तो आपने अभी जो यह वाक्या सुना या किसी और के नहीं बलकि पेरियार इवी रामा स्वामी के हैं दोस्तो पेरियार ने धर्म और इस्वर को लेकर के कई एहम सवाल खड़े किये उन्होंने तो इस्वर को लेकर के 15 सवाल खड़े कर दिये जिसका जबाब आज तक कोई भगवान या उनके भक्त नहीं दे सके आएए दोस्तो पेरियार के 15 सवालों के बारे में जानते हैं आखिर वह कौन से ऐसे 15 सवाल थे जिनको सुनकर मनुआदियों को मिर्ची लगती है दोस्तो पेरियार इस्वर से कहते हैं कि क्या तुम कायर हो जो हमेशा छिपे रहते हो कभी किसी के सामने नहीं आते क्या तुम खुसामत प्रस्त हो जो लोगों से दिन रात पूजा अर्चना करवाते हो क्या तुम हमेशा बूखे रहते हो जो लोगों से मिठाई दूद घी आदी लेते रहते हो क्या तुम मान सहारी हो जो लोगों से निर्बल पसुओ की बली मांगते हो क्या तुम सोने के ब्यपारी हो जो मंदिरों में लाखो टन सोना दबाए बैठे हो क्या तुम ब्यबचारी हो जो मंदिरों में देवदासिया रखते हो क्या तुम कमजोर हो जो हर रोज होने वाले बलतकारों को नहीं रोक पाते क्या तुम मुर्ख हो जो 200 के देशों में गरीबी बुखमरी होते हुए भी अर्बो रुपय का अन्न, दूद, घी, तेल बिना खाये नदी नालों में बहा देते हो क्या तुम बहरे हो जो बेवजा मरते हुए आदनी बलतकार होती हुई मासूमों का आवाज नहीं सुन पाते क्या तुम अन्दे हो जो रोज हो रहे अपरादों को नहीं देख पाते क्या तुम अतंकवादियों से मिले हुए हो जो रोज धर्म के नाम पर लाखों लोगों को मरवाते रहते हैं क्या तुम अतंकवादी हो जो ये चाते हो कि लोग तुमसे डर कर रहें क्या तुम गुंगे हो जो एक सब्द नहीं बोल पाते लेकिन करोडों लोग तुमसे लाखो सवाल पूछते हैं क्या तुम ब्रश्टाचारी हो जो गरीबों को कभी कुछ नहीं देते क्या तुम मुर्ख हो जो हम जैसे नास्तिकों को पैदा किया जो तुमें खरी खोटी सुनाते रहते हैं और तुमारे अस्तितों को ही नकारते रहते हैं